हेलो इंडिया, प्यारे देशवासियों को मेरा अभिनंदन। मेरा नाम डॉक्टर पुनीत गोयल है और इंडिया के number one online education app Unacademy में आपका स्वागत है। मैं आज आपको कराने वाला हूँ भारतीय स्वतंत्रता संग्राम। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है वो कौन कौन से बनते हैं, वो सारे क्वेश्चन मैं आज आपको यहाँ कराऊंगा। बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? वल्लभ भाई पटेल ने 1928 में। 1928 में लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी लाठियों से पीटने के कारण। ये क्वेश्चन भी आपके लिए बनता है। अच्छा, जितने भी ये क्वेश्चन है ये Delhi police, UP police, railway exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एसएससी, जीडी वगैरह एग्जाम के लिए। एक एक क्वेश्चन को लिखते चले जाइएगा। किस प्रदेश में ब्रिटिश के विरुद्ध बिरसा मुंडा का संचालन रहा? छोटा नागपुर में। वायकोम सत्याग्रह कहाँ चलाया गया? केरल में 1924 से 25 ईस्वी सन में। दलित वर्ग मिशन समाज की स्थापना किस स्थान पर की गई थी? 1906 में मुंबई में। दलित वर्ग मिशन समाज की स्थापना किसने की थी? वी आर शिंदे ने की थी। बहुजन समाज की स्थापना किसने की थी? मुकुंद राव पाटिल ने। बहुजन समाज की स्थापना कब व कहाँ हुई थी? 1910 में सतारा में। अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? लाला लाजपत राय। अठारह से 1900 की मुंडा क्रांति का नेता कौन था? बिरसा मुंडा। 1855 में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? मेजर बरो को। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? स्वामी सहजानंद ने। मुंडाओं ने विद्रोह कब किया था? अठारह में। हो विद्रोह कब हुआ था? 1820 से 21 के दौरान हुआ था। छोटा नागपुर काश्त अधिनियम 1908 में किस पर रोक लगाई थी? बैठवेगारी पर। मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध किसने आंदोलन खड़ा किया था? खोंड जनजाति ने। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला प्रथम भारतीय कौन था? M N Roy. Maharashtra में रामोसी कृषक जत्था की स्थापना किसने की थी? वासुदेव बलवंत फड़के ने। छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह कब हुआ था? 1820 में। गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह किससे जुड़ा था? तिन कठिया से। उल गुलान महाविद्रोह किससे जुड़ा था? बिरसा मुंडा से। खैरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ था? अठारह ईस्वी में। मोपला विद्रोह या मोपला आंदोलन कब और कहाँ हुआ? मालाबार में 1921 में।
गुलामगिरी पुस्तक के लेखक कौन थे? ज्योतिबा फूले। पागलपंथी विद्रोह किसका था? गारो जनजाति का। कौन सी घटना महाराष्ट्र में घटित हुई थी? भील विद्रोह। नींद आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाले हिंदू पैट्रियट के संपादक कौन थे? हरीश चंद्र मुखर्जी। भीमराव अंबेडकर की पढ़ाई लिखाई में किसने योगदान दिया था? बड़ौदा के महाराजा ने। पूना समझौता किस किस के मध्य हुआ था? महात्मा गांधी व बी आर अंबेडकर के बीच हुआ था। महाराष्ट्र में वासुदेव बलवंत फड़के का विद्रोह कब हुआ था? 1879 में हुआ था। चंपारण के नील सत्याग्रह का उद्देश्य क्या था? नील उत्पादक कृषकों द्वारा तीन कठिया प्रथा का विरोध करना, इसे नील विद्रोह बोला गया था। चंपारण सत्याग्रह कब प्रारंभ हुआ था? 1917 में। 1917 रशियन क्रांति का ईयर भी माना जाता है। मोपला विद्रोह का नेता कौन था? मुसलियार। भारत के ट्रेड यूनियन आंदोलन के जन्मदाता कौन थे? एन एम जोशी। अखिल भारतीय किसान सभा सर्वप्रथम कहाँ आयोजित की गई थी? लखनऊ में। ट्रेड यूनियन आंदोलन कब हुआ था? 1926 से उन्नीस सौ उनतालीस तक। अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कब हुआ था? 1936 में। भारत के पहले मजदूर संघ की स्थापना कब हुई थी? 1890 में। किस विद्रोह में कृषकों ने यह नारा दिया कि हम महारानी और सिर्फ महारानी की रैयत होना चाहते हैं? पावना विद्रोह में। आधुनिक युग का मनु किसे कहा जाता है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फूले ने। नाई धोबी बंद सामाजिक बहिष्कार कब चला गया था? 1919 में। अवध के एका आंदोलन का उद्देश्य क्या था? सरकार को लगान न देना। ताना भगत आंदोलन कब हुआ था? 1914 में। त्रिपुरी अधिवेशन संकट की समाप्ति के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हमारे पहले राष्ट्रपति भी रहे। महात्मा गांधी की मृत्यु पर किसने कहा था हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? जवाहरलाल नेहरू ने। किसने सुझाव दिया था कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? महात्मा गांधी ने। फीनिक्स फॉर्म की स्थापना किसने की थी? महात्मा गांधी ने। मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया था? 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को। भारतीय मुसलमानों के पृथक राज्य हेतु पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? चौधरी रहमत अली ने। 1946 में बनी अंतरिम सरकार में राजेंद्र प्रसाद के पास कौन सा विभाग आया था? खाद्य एवं कृषि। उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? फॉरवर्ड ब्लॉक की। 1946 में गठित अंतरिम सरकार की कैबिनेट की अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने।
किसने परसी घटगांव शस्त्रागार पर हमले का आयोजन किया था? सूर्य सेन ने। जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से जुड़े हैं? सोशलिस्ट पार्टी से। 4 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को दिल्ली की जामा मस्जिद के प्रवचन में हिंदू मुस्लिम एकता के भाषण किसने दिए? स्वामी श्रानंद ने। विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। लॉर्ड माउंटबेटन योजना का प्रारंभ कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतालीस में। सुखदेव, भगत सिंह, राजगुरु को फांसी कब दी गई थी? 23 मार्च 1931 को। नौसैनिक विद्रोह कब हुआ था? 1946 में हुआ था। हरिजन सेवक संघ के अध्यक्ष कौन थे? घनश्याम दास बिरला। पूना समझौता किस वर्ग से संबंधित है? दलित वर्ग से। Hindustan socialist republic association party की स्थापना कब शुरू हुई? 1928 में। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? 9 अगस्त 1942 को। हंटर आयोग की नियुक्ति किस कांड के बाद हुई? जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? भगत सिंह ने। भारत पाकिस्तान के बीच सीमांकन किसने किया? सर सिरिल रेडक्लिफ ने। अर्धनग्न फकीर महात्मा गांधी को किसने कहा था? चर्चिल ने। खिलाफत आंदोलन किसने चलाया? शौकत अली और मोहम्मद अली ने। पाकिस्तान की मांग 1940 को किस अधिवेशन में की गई थी? लाहौर अधिवेशन में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट कब पारित हुआ? 1935 में। कैबिनेट मिशन योजना कब भारत आई? 1946 में। दांडी मार्च कब प्रारंभ हुआ? 12 मार्च 1930 को। चौरी चौरा कांड किस स्थान पर हुआ था? गोरखपुर के नजदीक। ये थे कुछ भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के स्वाधीनता के क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट है। इनमें से एक ना एक क्वेश्चन आपका लग पड़ेगा Delhi police, UP police, railway, SSC के एग्जाम में। एक एक क्वेश्चन को वीडियो को रोक के नोट डाउन कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक का बटन दबाएं। डॉक्टर पुनीत गोयल के नाम से फॉलो जरूर करें। Thank you very much for the day. Will meet tomorrow. Till then bye. God bless you. Sayonara. प्यारे दोस्तों, मैंने अभी आपको बताया ये अनअकैडमी के प्रोफाइल के बारे में। अब मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल के बारे में भी बता देता हूँ। मेरा यूट्यूब चैनल है A2Z Careers GK tricks के नाम से। सिंपली अगर सर्च बॉक्स में डालेंगे A2Z Careers GK tricks, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। N T A U G C NET की तैयारी करने के लिए नंबर वन चैनल, जहाँ पे आपको पूरे पेपर का एनालिसिस दिया जाता है। पिछली बार जुलाई 2018 का जो पेपर हुआ था उसका पूरा एनालिसिस मैंने आपको यहाँ दिया था। Thank you very much. Subscribe करना ना भूलिएगा मेरे चैनल को यूट्यूब पर A2Z Careers GK tricks.